ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कुंभ यानी कि Aquarius के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि यह वीडियो है मंगल महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। मंगल महाराज जुलाई के शुरुआत में ही अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं। मंगल कई चीज़ों के कारक हैं, पराक्रम, बल, कॉन्फिडेंस, शौर्य, लॉजिकल थिंकिंग, प्रॉपर्टी, ऑटोमोबाइल, भाई बहन, कई चीज़ों का कारकत्व तो मंगल के अंडर है। इसके साथ ही हर व्यक्ति के लिए दो भावों के स्वामी होते हैं, तीन उनकी दृष्टियां होती हैं। तो एक जगह पर बैठ के ही वो कई चीज़ों को प्रभावित करते हैं, इसलिए उनका मंग-, उनका राशि परिवर्तन और महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि आपके लिए मंगल महाराज का राशि परिवर्तन क्या सकारात्मक क्या नकारात्मक प्रभाव लेकर आ सकता है, और वीडियो के अंत में उपाय भी होंगे। कहाँ से देखें राशिफल? टेक्निकली लग्न राशि और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। मेरा हमेशा से मानना है कि यदि आपको अपना लग्न कंफर्म है, लग्न से ऑब्जर्व कीजिए। जिनको अपना लग्न नहीं पता वो चंद्र राशि से भी गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं कुंभ के लिए इस बहुत ही महत्वपूर्ण राशिफल का। शुरुआत करते हैं सकारात्मक पॉइंट्स के साथ। देखिए, मंगल आपके सप्तम भाव में आ रहे हैं। दूसरी बात, वो केंद्र में आ रहे हैं। तीसरी बात, वो अपनी नीच की राशि से निकल कर आ रहे हैं। और चौथी बात, वो अपने मित्र ग्रह की राशि में आ रहे हैं। यानी कि ये सारी चीज़ें जो है ये मंगल को काफ़ी बलशाली बना रही है। मंगल ऑलरेडी जो एक सकारात्मक और ऊर्जात्मक ग्रह होते हैं, उनकी सकारात्मकता में और वृद्धि ला रही है। क्योंकि मंगल पराक्रम के कारक हैं। मंगल जब सप्तम में आते हैं, सप्तम भाव क्या है? हमारी पब्लिक लाइफ कैसी है, हमारी पब्लिक पर्सनैलिटी कैसी है। हर व्यक्ति की डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ होती हैं। ज़रूरी नहीं कि जैसा हम अपना चेहरा, जैसा हम अपना व्यक्तित्व तो लोगों को दिखाएं वैसे ही हम हों। जो हम हैं वो कहीं ना कहीं लग्न है या वो कहीं ना कहीं चंद्रमा है, लेकिन हम दिखाते क्या हैं वो एक मेजर पार्ट सप्तम भाव से भी दिखता है। तो जो आपकी पब्लिक इमेज है उसको सुधारने के लिए, उसको स्ट्रांग बनाने के लिए मंगल का सप्तम भाव में आना बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। मंगल सप्तम भाव में जब आते हैं, व्यक्ति को अचानक से पॉपुलर कर सकते हैं, उसको अचानक से रिकग्निशन, मान सम्मान, पद प्राप्ति सब कुछ दिला सकते हैं। मंगल क्योंकि कॉन्फिडेंस के कारक है और जब केंद्र में आते हैं तो व्यक्ति का कॉन्फिडेंस बढ़ता है। मंगल लॉजिकल थिंकिंग के कारक है, क्योंकि यहाँ से बैठकर लग्न को देखेंगे तो आप बहुत लॉजिकल रहेंगे अगले पचास दिनों के लिए, और वो लॉजिकल थिंकिंग का आप अपने जीवन में भरपूर उपयोग कर पाएंगे। मंगल क्योंकि प्रॉपर्टी के कारक हैं, तो यदि आप प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ कार्य करते हैं तो ये समझ लीजिए जो आने वाले पचास दिन हैं आपके लिए बहुत अच्छे भी हैं और बहुत महत्वपूर्ण भी हैं। मंगल का सप्तम भाव में आना व्यक्ति को सोशल लाइफ में अचानक से नाम दिला सकता है। स्पेशली यदि आप पॉलिटिक्स में हो, यदि आप कोई सोशल वर्क करना करना चाहते हो, ऑलरेडी किसी सोशल वर्क में इन्वॉल्व हो, आप चाहते थे कि आपके फॉलोअर्स बढ़ें, आपके चाहने वाले बढ़ें, आपको लोग पहचानना शुरू कर दें, तो उसके लिए 50 दिन बहुत महत्वपूर्ण है। मेहनत कीजिए, आपको रिकग्निशन, आपको पद प्राप्ति, आपको पॉपुलैरिटी, फेम, सब कुछ मंगल महाराज यहाँ पे आके दिलवा सकते हैं। मंगल आपके लिए दसवें घर के स्वामी हैं और मंगल आपके लिए तीसरे घर के स्वामी हैं। देखिए, जो सप्तम भाव है वो काम त्रिकोण का स्थान है, यानी कि इच्छाओं का स्थान है। तो मंगल क्योंकि एक केंद्र के स्वामी है, सप्तम में आ रहे हैं, राजयोग बना रहे हैं, तो आपकी कई इच्छाएं भी पूरी करेंगे। और इसके साथ ही मंगल क्योंकि एक तीसरे भाव के स्वामी है, वो भी कहीं ना कहीं काम त्रिकोण का स्थान है और उपचय स्थान भी है, यानी कि कई आपके रुके हुए कार्य, कई आपकी इच्छाएं इस 50 दिन की अवधि में पूर्ण हो सकती हैं। मंगल क्योंकि दसवें भाव के स्वामी हैं और दसवें से दसवें में यानी कि सप्तम में बैठे हैं, कार्य क्षेत्र में तेज गति से आगे बढ़ने के लिए इससे अच्छा अवसर आपको नहीं प्राप्त हो सकता। मैं रिकग्निशन की बात दो तीन बार कर चुका हूँ। अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत मेहनत से काम कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं जब प्रमोशन की बात आती थी, रिकग्निशन की बात बात आती थी, जब आपको मान सम्मान देने की बात आती थी, वो उस जगह पे आपका नाम नहीं आता था। ये वो पचास दिन है जब आपको अपने अच्छे कार्य के लिए मान सम्मान मिल सकता है और आपकी अथॉरिटी बहुत रहेगी कार्य क्षेत्र में, आप आगे बढ़ पाएंगे, आप नया कार्य कर पाएंगे और बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपको कोई नया रोल या नई रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इस 50 दिन के अवसर में दी जा सकती है। और यदि आपने उस रोल या रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरह से निभाया तो आपका करियर बहुत तेज़ गति से आगे दौड़ेगा। तो मंगल बहुत अच्छे अच्छे प्रभाव सप्तम भाव में आकर आपको देने वाले हैं, क्योंकि सप्तम भाव बिजनेस का भी होता है, इसलिए मंगल का यहाँ पे आना व्यक्ति को, जैसा मैंने कहा, लॉजिकल थिंकिंग के कारक होते हैं, जो बिजनेस करते हैं उनको आइडियाज़ की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे आपको इतने अच्छे आइडियाज़ आएंगे जिसको यदि आपने कुछ परसेंट भी इम्प्लीमेंट कर लिया तो आपका बिजनेस तेज़ गति से आगे दौड़ेगा, भागेगा। क्योंकि मंगल दसवें भाव के स्वामी हैं, दसवें से दसवें में आ रहे हैं, बिजनेस में कंसिस्टेंटली आपको कार्य मिलेगा, बिजनेस कंसिस्टेंटली आपका आगे बढ़ेगा। एक और अच्छी चीज़ ये है कि मंगल पर शनि और बृहस्पति दोनों की ही दृष्टि है। शनि क्या है? लग्न के स्वामी है और बृहस्पति आपके लिए धन स्थान और लाभ स्थान के स्वामी है। शनि कर्म के कारक हैं, बृहस्पति भाग्य के कारक हैं। तो कर्म के कारक, लग्न के स्वामी, दोनों धन स्थान और लाभ स्थान के स्वामी, भाग्य के कारक, दोनों मिलकर मंगल को देखेंगे जो बहुत स्ट्रांग पोजीशन में है। आप जॉब करते हो या बिजनेस करते हो, वहाँ पे नाम भी बनेगा, पैसा भी आएगा और कहीं ना कहीं आप कुछ ऐसा करने में सक्षम रहेंगे जिसके कारण आपकी गुडविल बढ़ेगी।
तो ये जो समय है पचास दिन का, आपको इसका उपयोग भरपूर करना है। यहाँ पे पीछे नहीं हटना। कुछ चैलेंजेस आएंगे, आप उसको फेस कर पाएंगे। आपको कुछ लोग गिराने की यदि कोशिश कर रहे थे, आपका नाम खराब करने की कोशिश कर रहे थे, अब आप उन पर हावी रहेंगे। तो मंगल देखिए यहाँ पे बैठकर ही आपके लिए कितना कुछ कर सकते हैं, क्योंकि सप्तम भाव में मंगल है और वो नवम भाव से ग्यारहवां है और अच्छी पोजीशन है, यानी कि आपके पिताजी को किसी तरह का लाभ हो सकता है, स्पेशली प्रॉपर्टी का, या उनका कुछ प्रॉपर्टी का वाद विवाद चल रहा था वो दूर हो सकता है। क्योंकि मंगल सप्तम में है जो नवम पंचम भाव से तीसरा है। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के जो एफर्ट्स हैं उसमें उनको लाभ मिलेगा, स्टूडेंट्स का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, क्योंकि सप्तम भाव चौथे से चौथा है। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए सबसे उपयुक्त समय है। आप यदि प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे बहुत लंबे अरसे से और आपको प्रॉपर्टी नहीं मिल रही थी, या तो बजट नहीं बैठ रहा था, लोकेशन नहीं मिल रही थी, आप खुद देखेंगे कि इस पचास दिन के कालखंड में आपको अच्छी प्रॉपर्टी मिलेगी, जो आप खरीदना चाह रहे थे उसके आसपास की ही चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो मंगल यहाँ पर बैठ के बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट आपको देने वाले हैं, क्योंकि मंगल अच्छी पोजीशन में है। यदि आपके पति पत्नी काम करते हैं तो उनकी सैलरी भी, उनकी इनकम भी इस टाइम पे इंक्रीज़ हो सकती है। मंगल की तीन दृष्टियाँ होती हैं, चौथी, सातवीं और आठवीं। जो चौथी दृष्टि है मंगल की वो पड़ रही है दसवें घर पर। दसवां घर स्वयं मंगल का है, क्योंकि वृश्चिक राशि पड़ती है वहाँ पर। जब भी भावाधिपति भाव को देखता है, भाव को अत्यंत स्ट्रांग कर देता है, यानी कि करियर में तो आप बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ने वाले हैं। ये वो समय है जब आपको कोई रोक नहीं पाएगा। इसका एक और कारण बन जाता है क्योंकि शनि भी दसवें घर को देख रहे हैं, तो ये जो समय है करियर में पूरा डेडिकेशन दिखाइएगा। कुछ लोग तंग करने का प्रयास भी यदि आपको कर रहे थे या इसमें करेंगे भी, कोई कुछ आपका बिगाड़ नहीं पाएगा, बल्कि आप आगे अवश्य बढ़ेंगे। जॉब चेंज करना चाह रहे थे, अचानक से बहुत अच्छा ऑफर आपको इस पचास दिन में मिल सकता है। मंगल की सातवीं दृष्टि लग्न पर रहेगी, क्योंकि लग्न के स्वामी भी बैठे हैं और दसवें दसवें भाव के स्वामी मंगल भी लग्न को देख रहे हैं। दसवां भाव क्या है? सबसे स्ट्रॉन्ग केंद्र स्थान है, इसलिए वो स्टेबिलिटी देता है। तो लग्न पर प्रभाव, लग्न के स्वामी पर प्रभाव, यानी कि स्टेबिलिटी आएगी, यानी कि कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा ही, इसके साथ ही वह निर्णय ले पाएंगे जो निर्णय लेने से डर रहे थे। और मंगल की दृष्टि आठवीं धनस्थान पर, यानी कि पैसा बढ़ेगा, करियर से, बिजनेस से पैसा आएगा, और स्पेशली यदि आपका फैमिली बिजनेस है तो ये वो पचास दिन है जब आपका फैमिली बिजनेस तेज़ गति से आगे बढ़ेगा। तो मंगल अधिकतम जगहों पर आपको अच्छे ही प्रभाव देते हुए दिख रहे हैं। अब कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। अब कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला, सप्तम भाव के मंगल हैं, मंगल दोष। शनि की दृष्टि है, चीज़ों को और बिगाड़ सकती है, यानी कि मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स अचानक से आएंगी। अगर आप बिजनेस करते हैं, मैंने कहा कि लाभ होगा, लेकिन अगर आपका पार्टनरशिप में बिजनेस है, ध्यान दीजिएगा, कहीं ना कहीं आपका पार्टनर कुछ चालाकी करने का प्रयास कर सकता है। ये वो समय है जब आपको अपने बिजनेस में पार्टनर से धोखा मिल सकता है। इसके साथ ही क्योंकि मंगल का प्रभाव सीधा लग्न पर होगा और लग्न में वक्री शनि बैठे हैं, आपका गुस्सा बहुत ज़्यादा रहेगा। मंगल अपने आप में अग्नि तत्व के ग्रह हैं, गुस्सा होता है, मंगल के अंदर गुस्सा होता है और जब मंगल शनि का आमना सामना होता है और जब लग्न पे प्रभाव होता है, गुस्सा बहुत बढ़ जाता है। तो ये वो समय है जब आपके अंदर एग्रेशन बहुत बढ़ जाएगा और इसके कारण स्पेशली पर्सनल लाइफ में दिक्कतें आएंगी। मंगल का प्रभाव दसवें घर पर है चौथी दृष्टि द्वारा। कार्य क्षेत्र में भी भले ही आप आगे बढ़ जाएं, लेकिन लोग बहुत जलन की भावना रखेंगे। ये वो समय है जब जो जेलसी है आपके खिलाफ वो बहुत बढ़ जाएगी और कुछ लोग आपका नाम बिगाड़ने का प्रयास करेंगे, आपका काम बिगाड़ने का प्रयास करेंगे। और मंगल की जो आठवीं दृष्टि वाणी के स्थान पर है, ये भी आपकी वाणी को थोड़ी कड़वी कर देगी। वाणी का स्थान इस समय थोड़ा आपका पापकर्तरी योग में भी है और मंगल का प्रभाव वाणी को और कड़वा कर देगा। तो अपनी वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि ये वो समय है जब वाणी पर नियंत्रण खोने के कारण संबंध भी टूट सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा। सेहत की जहाँ तक बात है, देखिए लग्न में वक्री शनि है और मंगल का शनि के साथ बहुत अच्छा संबंध नहीं होता। बीपी की प्रॉब्लम, नसों की प्रॉब्लम, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज, जोड़ों का दर्द और इसके साथ ही लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। उपाय की बात कर लेते हैं। आपको घर में बने हलवे का और खीर का बजरंग बली को भोग लगाना है और एक मीठा पान भी अर्पण करना है और चार घी के दिए अर्पण करने हैं और दक्षिणा मंदिर में दे के आनी है। हाँ, ये सब जब आप कर रहे होंगे तो वहीं पर हनुमान चालीसा का और हनुमान बाहुक का दो दो बार पाठ करना है। जो मंदिर नहीं जा सकते वो घर में रह के ही यथासंभव कीजिएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।